किसान इनका विरोध कर रहे हैं, विपक्ष सरकार पर निशाना साध रही है, लेकिन सरकार इन्हें किसानों के हितों वाला बता रही है। पहले समझते हैं कि इन तीन विधेयकों के मुख्य प्रावधान क्या हैं। इस बिल में एक ऐसा इकोसिस्टम बनाने का प्रावधान है जहां किसानों और व्यापारियों को मंडी से बाहर फसल बेचने की आजादी होगी। ये बिल कृषि उत्पादों की बिक्री, फार्म सेवाओं, कृषि बिजनेस फर्मों, प्रोसेसर्स, थोक विक्रेताओं, बड़े खुदरा विक्रेताओं और निर्यातकों के साथ किसानों को जुड़ने के लिए सशक्त करता है। अनुबंधित किसानों को गुणवत्ता वाले बीज की आपूर्ति सुनिश्चित करना, तकनीकी सहायता और फसल स्वास्थ्य की निगरानी, ऋण की सुविधा और फसल बीमा की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इस बिल में अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज और आलू को आवश्यक वस्तुओं की सूची से हटाने का प्रावधान है। माना जा रहा है कि विधेयक के प्रावधानों से किसानों को सही मूल्य मिल सकेगा, क्योंकि बाजार में स्पर्धा बढ़ेगी। क्यों हो रहा है विरोध? किसान संगठनों का आरोप है कि नए कानून के लागू होते ही कृषि क्षेत्र भी पूंजीपतियों या कॉरपोरेट घरानों के हाथों में चला जाएगा और इसका नुकसान किसानों को होगा। कृषि मामलों के जानकार देवेंद्र शर्मा के मुताबिक किसानों की चिंता जायज है। बीबीसी से बात करते हुए उन्होंने कहा, किसानों को अगर बाजार में अच्छा दाम मिल ही रहा होता तो वो बाहर क्यों जाते। उनका कहना है कि जिन उत्पादों पर किसानों को एमएसपी नहीं मिलती, उन्हें वो कम दाम पर बेचने को मजबूर हो जाते हैं। पंजाब में होने वाले गेहूं और चावल का सबसे बड़ा हिस्सा या तो पैदा ही एफसीआई द्वारा किया जाता है या फिर एफसीआई उसे खरीदता है। साल 2019-20 के दौरान रबी के मार्केटिंग सीजन में केंद्र द्वारा खरीदे गए करीब 341 लाख मीट्रिक टन गेहूं में से 130 लाख मीट्रिक टन गेहूं की आपूर्ति पंजाब ने की थी। प्रदर्शनकारियों को यह डर है कि एफसीआई अब राज्य की मंडियों से खरीद नहीं कर पाएगा, जिससे एजेंटों और आड़तियों को करीब 2.5% के कमीशन का घाटा होगा। साथ ही राज्य भी अपना 6% कमीशन खो देगा, जो वो एजेंसी की खरीद पर लगाता आया है। देवेंद्र कहते हैं कि इसका सबसे बड़ा नुकसान आने वाले समय में ये होगा कि धीरे-धीरे मंडियां खत्म होने लगेंगी। प्रदर्शनकारी मानते हैं कि अध्यादेश जो किसानों को अपनी उपज खुले बाजार में बेचने की अनुमति देता है, वो करीब 20 लाख किसानों, खासकर जाटों के लिए एक झटका है ही। साथ ही मुख्य तौर पर शहरी कमीशन एजेंटों, जिनकी संख्या 30,000 बताई जाती है, उनके लिए और करीब 3 लाख मंडी मजदूरों के साथ-साथ करीब 30 लाख भूमिहीन खेत मजदूरों के लिए भी ये एक बड़ा झटका साबित होगा। किसान नहीं बाजार के लिए विधेयक, किसान नहीं बाजार के लिए विधेयक। दो राज्यों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के प्रावधान पर देवेंद्र कहते हैं, 86% छोटे किसान एक जिले से दूसरे जिले में नहीं आ पाते, किसी दूसरे राज्य में जाने का सवाल ही नहीं उठता।
ये बिल बाजार के लिए बना है, किसान के लिए नहीं। बिल के मुताबिक इससे किसान नई तकनीक से जुड़ पाएंगे। पांच एकड़ से कम जमीन वाले किसानों को कॉन्ट्रैक्टर्स से फायदा मिलेगा। हालांकि देवेंद्र कहते हैं कि इस प्रावधान से किसान अपनी ही जमीन पर मजदूर हो जाएगा। आवश्यक वस्तु संशोधन बिल पर देवेंद्र कहते हैं कि इससे कालाबाजारी को बढ़ावा मिल सकता है। वो कहते हैं, हमने जमाखोरी को वैधता दे दी है, इन चीजों पर अब कंट्रोल नहीं रहेगा। Bureau report, nation one.
Nation one की खबरों के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करें www.nationone.tv पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्विटर, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें नेशन वन के साथ।